तो देखिए कितना बढ़िया हमारा banana chips बना है और कितने अच्छे आवाज़ इसमें से आ रहे हैं, कितना अच्छा क्रंची बना है, क्रिस्पी बना है। आप सुन सकते हैं इसका आवाज़ से ही आपको पता चल रहा होगा कि कितना बढ़िया क्रिस्पी बना है हमारा banana chips. और मैं यहाँ पर आपको तोड़ कर भी दिखा रही हूँ। तो देखिए कितना बढ़िया हमारा चिप्स बना है। आपको बाज़ार से चिप्स लाने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप इसको बहुत कम टाइम में फटाफट बना सकते हैं। तो यहाँ पर हमने लिया है पाँच केला, जिसको मैंने पहले ही धो लिया था। इसको आप पहले ही धो ले, क्योंकि चिप्स बनाने के लिए उसमें आपको केला में बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए। इसको आप कोशिश करें थोड़ी देर पहले इसको धो ले, उसके बाद आप छील ले इसको। तो ये वाला केला हमने लिया है यहाँ पर, मोटा वाला। वैसे जो चिप्स बनता है केले का, तो वो जो केला होता है वो केरला वाला केले का बनता है। अगर वो आपके पास इजीली मिल रहा है तो आप उसी का बना लीजिए, जिसमें अंदर से थोड़ा थोड़ा येलो रहता है और साइज़ में लंबा रहता है इससे। तो हमारे पास यही वाला केला अवेलेबल था तो मैं इसी का बना रही हूँ। अगर वो ना मिले तो आप इसका भी बना सकते हैं। ज़्यादा फ़र्क दोनों में कुछ भी नहीं होता है, बस इसका जो कलर होता है अंदर से वाइट होता है और वो जो होता है उसमें अंदर से येलो होता है। जब उसको आप काटेंगे ना तो उसमें आपको हल्का येलो दिखेगा और ये वाइट रहता है। तो फ़र्क यही रहता है दोनों में। और जो बाज़ार में चिप्स मिलता है ना, वो हल्का हल्का येलो कलर का ही आता है, तो इसीलिए उसी केले का जो है चिप्स बनता है। अगर वो ना मिले तो इसका भी आप बना सकते हैं। और यहाँ पर हम केले को छील लेंगे और इसमें ग्रीन वाला पार्ट बिल्कुल नहीं होना चाहिए, तो इसको अच्छे से आप छील ले। तो सारे केले को हम छील लेंगे ऐसे ही। तो यहाँ पर हमने एक केला छील लिया है। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर सारे केले को छील लिया है और इसको मैंने इसमें पानी बिल्कुल नहीं होना चाहिए। अगर बाद में आप धोते हैं तो इसको कपड़े से अच्छे से इसको पोंछ करके ले लीजिए, इसमें पानी बिल्कुल नहीं होना चाहिए। तो मैंने यहाँ पर पहले केले को छील कर रख लिया है। अब हम क्या करेंगे, तो पहले हम ऑयल गर्म होने के लिए रख देंगे यहाँ पर। और ये हमने लिया है इस नमक पानी, इसका हम यूज करेंगे फ्राई करते टाइम। तो ये हमने एक चम्मच नमक लिया है और उसमें हमने तीन चार चम्मच पानी डाल दिया है। और तेल हमने यहाँ पर रख दिया है गर्म होने के लिए। और ये मैंने रिफाइंड ऑयल लिया है, आप इसको घी में भी तल सकते हैं। अगर आप व्रत के लिए बना रहे हैं तो घी में भी आप तल कर बना सकते हैं और नमक पानी का यूज ना करें, तो इसको आप व्रत में भी खा सकते हैं। तो उधर तेल रख दिया है गर्म होने के लिए मीडियम फ्लेम पे। और अब हम क्या करेंगे, केला को हम पतले पतले इस तरह से चिप्स के स्लाइस में इस तरीके से काट लेंगे। आपको जो भी शेप पसंद हो, लंबा शेप पसंद हो तो आप लंबे में भी काट सकते हैं। और मैं यहाँ पर गोल शेप में ही काट रही हूँ। तो मैं यहाँ पर पहले एक बैच में जितना फ्राई करूँगी उतना ही हम काटेंगे। सारे केले को एक साथ काट करके आप ना रखें और जब हमें फ्राई करना होता है उसी टाइम आप केले को काटें इस तरीके से।
तो हम यहाँ पर पहले दो केले को इस तरीके से काट लेते हैं। एक बैच में हम दो केले को ही फ्राई करेंगे और उसके बाद हम दो काटेंगे। एक ही साथ सारे केले को हम काट कर नहीं रखेंगे क्योंकि इसका कलर जो होता है चेंज हो जाता है तुरंत ही। तो ये हमने दो केले को काट लिया है। अब हम चलते हैं इसको फ्राई करने के लिए। तो यहाँ पर तेल हमारा मीडियम गर्म है और तेल को चेक करने के लिए यहाँ पर एक केला हम डाल देंगे। तो देखिए, जैसे ही मैंने इसमें डाला है तो ये सिक करके ऊपर आ रहा है। तो तेल हमारा अच्छा गर्म है। तेल हमारा मीडियम टू हाई गर्म होना चाहिए। तो इतना गर्म हमें तेल चाहिए यहाँ पर। तो तेल हमारा ठीक है, बिल्कुल परफेक्ट है। अब हम इसमें डाल देंगे केला। तो जितना हमने काट कर रखा था सारा हम डाल देंगे। एक बार में आप जितना फ्राई करें उतना ही काटें। और इसको दो तीन मिनट के लिए ऐसे ही फ्राई होने देंगे। और ऐसे हम चला देंगे एक बार इस तरीके से। और सारे केले आप देख सकते हैं ये फ्राई होके ऊपर आ गया है। अब हम इसमें डाल रहे हैं नमक वाला पानी। दो चम्मच हम पानी डाल देंगे इसमें। ये नमक वाला पानी जो होता है ये डालने से इसका जो टेम्परेचर होता है इसको ये मेंटेन करता है, ये बैलेंस बना के रखता है। तो इसीलिए हमें इसमें नमक पानी का यूज करना होता है। लेकिन अगर आप व्रत के लिए बना रहे हैं तो नमक पानी का यूज ना करें। अगर आप ऐसे ही खाने के लिए बना रहे हैं तब आप डाल सकते हैं। तो अभी हमारा केले का जो कलर है अभी अच्छे से नहीं दिख रहा है सुनहरा। तो इस तरह से आप चेक भी कर सकते हैं कि हमारा चिप्स जो है अच्छा क्रंची बना है कि नहीं, क्रिस्पी बना है कि नहीं। इसको हमें हल्का सुनहरा होने तक इस तरीके से फ्राई कर लेना है। तो देखिए अब हल्का सुनहरा हो चुका है और केला हमारा अच्छे से फ्राई हो गया है ये चिप्स हमारा। तो हम सारे केले को इस तरीके से निकाल लेंगे सारे चिप्स को। और थोड़ा सा हम इसको टॉस कर देंगे ताकि एक्स्ट्रा ऑयल जो है निकल जाए। और इसको हम निकाल करके रखेंगे टिश्यू पेपर पे ताकि जो भी तेल हो वो निकल जाए। टिश्यू पेपर जो है अपने अंदर सोख लेगा। और जब तक वो हमारा फ्राई हो रहा था तब तक इधर बचा हुआ केला जो था उसको भी हमने काट लिया है और हम अब हम ये डाल देंगे। तो इसको भी हमें वैसे ही फ्राई कर लेना है। दो तीन मिनट पहले फ्राई करना है और फिर उसके बाद नमक वाला पानी डालना है। और जब तक नमक वाला जो पानी हम डालेंगे उसकी जो गड़गड़ाहट की आवाज़ आती है जब तक वो बंद ना हो जाए, जब वो बंद हो जाए तो फिर से आप एक बार डालें। तो ये काम आपको नमक पानी वाला दो से तीन बार करना पड़ सकता है जब तक आपका चिप्स में हल्का सुनहरा कलर आ जाए।
तो इस बैच का भी चिप्स जो है हमारा हल्का सुनहरा हो गया है तो इसको भी हम निकाल लेते हैं अब प्लेट में। और बस आप थोड़ा सा आप ध्यान रखना है आपको कि नमक वाला पानी जब भी आप डालें तो जब तक उसका गड़गड़ाहट ख़त्म ना हो जाए तब तक आप दोबारा ना डालें। तो इस चिप्स को भी हमने निकाल लिया है, सारे चिप्स को। अब हमारा सारा चिप्स फ्राई हो चुका है। तो देखिए कितना बढ़िया इसमें सारे चिप्स में अच्छे से कलर आ गया है। तो ये लीजिए हमारा सुपर टेस्टी banana chips बन के रेडी है। और कितना बढ़िया लग रहा है देखने में, बिल्कुल बाज़ार जैसा। तो आप भी इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा अपने घर पे, बहुत टेस्टी बनता है और बहुत आसान है बनाना। और इसमें हम डाल लेंगे स्वाद के लिए थोड़ा सा इसको हम चटपटा बना लेते हैं तो थोड़ा सा हमने यहाँ पर चिली फ्लेक्स डाला है और थोड़ा सा हम बस लाल मिर्च डालेंगे। बिल्कुल एक चुटकी भर, अगर आप तीखा नहीं खाते हैं तो इसको स्किप कर दीजिए। और नमक डालने की आपको बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि हमने तेल में नमक वाला जो पानी डाला था उसी से नमक वाला फ्लेवर आ गया है इसमें। तो आप नमक बिल्कुल ना डालें इसमें, आपको बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी नमक डालने की। और मैं यहाँ पर आपको दिखा रही हूँ, इसका आवाज़ आप सुन लीजिए कितना अच्छा क्रंची बना है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है आपको आज का वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ, और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। और हाँ, सब्सक्राइब करने के बाद बेल बटन भी क्लिक कर लीजिएगा ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो डालूँ तो नोटिफिकेशन आपके पास झट से पहुँच जाए।